यह कहानी उत्तर परदेश के भदोही जिले में अभोली बलाक के गांप परवपुर की है। यहां की कुल अनुमानित जनसंख्या अठारा सो है। उननिस साल से बिजली नहीं है। बिजली ना होने से यहां पर बहुत सी समस्या उत्पन हो रही है। जैसे पानी के कारण फसले नहीं हो पा रही है। फसलों के सिचाई नहीं हो पा रही है। बच्चे परिच्छा के समय पर लिख पर नहीं पा रहे है। लाइन के बहुत जरूरी व्याहाई है। गदेलन के पढ़ाई लिखाई के धान गोहूं ना होता पाइदा। अगर धन्दा भी जिनिस मनेज में अपने खेती में कोई रापानी को बैस्ता हो जाई जाए कि कोई राकाई के जी खाई सकता गरी मनेज जणल जारी महरी हमारसा कुछरे पर पढब गारबाह ऐए मुभाईल के तजरूरी बा लाइन के तजरूरीव जरूरी गोरू शग अग आगर हम सब पानी लेवाथ हई तो आपने क्या अपने पनाई जयाएज़ देता हाई कि हमार बोड़ी जाए ते पहले बोई दियेभा हम्हेंस उम्हेस सब के बाद में आवाथ पानी उकर खेते में कि लेव नहीं आवेज़ देता अगर चेरवी बिनते के लिए जाता तक कि अगर जाम अतना इबा तर फेर दुबार हम ऐच सके बोव इक परता अपना बोवा तो भुख बोवा बिजली पाने के तर बहुत यहां देखका दिप्याव लड़कियां के परिच्छा याई वा परिच्छा होता उत अन्हीं आरे कैसे तैयारी न करें तो परिच्छा कैसे देई वीडियो देखने वाले सभी दर्सकों से अपील करती हूँ कि बिजली विभाग अधिकारी चेह की मुबाइल नंबर चौरानवे तीरबन जीरो सैतारिस दोसो अस्ती पर काल कर दबाव बनाए ताकि उनके यहां बिजली की समस्या दूर हो जाए मैं केसा दिभी उत्तरपर्देश से इंडिया अन्हार के लिए